बालू गिट्टी कारोबारी को अपराधियों ने मारी गोली तीन लाख रुपए लूटे नमस्कार मैं हुनी धीजा और आप देख रहें जियस निउज नोगच्या पुलिस जीला की जंडापुर उपिथाना चेतर के बीपूर बस स्टेंड के पास एनेश एक्तिस चौक पर सुक्रवार की रात करी नौ बजे बालू गिट्टी के कारोबारी मरवा निवासी लाखो चौधरी के पूत्र निकेश चौधरी उर्प निकू 34 वर्षिव को अपड़ाधियों ने गोली मार कर गंभी रूप से घायल कर दिया उनके प्रतिष्ठान अद्वेट ट्रेडर्स से 3 लाख रुपए और 3 मोबाइल भी लूटे निकू के पैर में दो गोली मारने के बाद अपड़ाधी अंधेरे में भाग गए सूचना मिलने पर ओपी प्रभारी स्थिव प्रसाद रमानी पुलिस बल के साथ वहां पहुँच गए ओपी प्रभारी ने बताया कि घायल को इलाज के लिए अनुमंडली अस्पताल नौगचिया ले जाया गया है जहां से बहतर इलाज के लिए भागलपुर माया घंजरे फर कर दिया गया है जानकारी के अनुसार हेलमिट लगाए तीन अप्राधी निक्कू के डीपो पर पहुँचे थे अप्राधियों को देखवा चौक की तरब भागने लगा हनुआन मंदिर के पास वहीं गिर गया तभी अप्राधियों ने उसका पीछा करते हुए वहाँ पहुच गया और उस पर गोलिया चला दी ओपी प्रभारी ने बताया कि अप्राधियों की गिरपतारी के लिए च्छापे मारी की जा रही है इधार अस्पताल में भाजबानेता रोसन सिंग, बहपूर के फुर्व विधायक, इंजीरिनियर सेलेंद्र, सेंट्रल बैंक के प्रवंदक, विद्यानंद चौधरी वा अन्य लोग उनसे मिलने पहुचे डॉक्टर ने नितेश चौधरी की हालत खत्रे से बाहर बताई है